हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के जो है एडमिशन फॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं। कैसे आप Jamia Millia Islamia का 2025 का एंट्रेंस क्रैक कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में सबसे ज़रूरी डिस्कस करने वाले हैं। फॉर्म्स को लेकर भी जो है हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपके फॉर्म्स कब रिलीज़ होंगे, सारी चीज़ें हम इसमें एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप Jamia Millia Islamia में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि डे बाय डे अगर हम बात करें तो Jamia Millia Islamia के जो कोर्सेज़ हैं वो आपको पता है बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज़ भी हैं और कॉम्पिटिशन्स लेवल भी आप देखेंगे बहुत बढ़ता जा रहा है। कई कोर्सेज़ की कट ऑफ तो हंड्रेड परसेंट तक जा रही है। तो आपको कैसे तैयारी करनी है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले Jamia Millia Islamia के चाहे हम यूजी कोर्सेज़ के बारे में बात करें या फिर पीजी कोर्सेज़ में या फिर स्कूल के बारे में बात करें, तो आपको पता होना चाहिए कि Jamia Millia Islamia के अभी बहुत सारे कोर्सेज ऐसे हैं जिनका एंट्रेंस टेस्ट Jamia Millia Islamia जो है खुद कंडक्ट करवाता है। तो उसके लिए आपको प्रिपरेशंस कैसे करनी है, सबसे पहला स्टेप्स होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि Jamia Millia Islamia का एंट्रेंस टेस्ट का syllabus क्या है। अब एंट्रेंस टेस्ट का syllabus आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, आपको जामिया की साइट पे विजिट करना है J M I C O E dot in. उसके बाद एडमिशन वाले सेक्शन में आप एंट्रेंस टेस्ट का syllabus डाउनलोड कर सकते हैं। आपको नहीं पता आप यूट्यूब पे वीडियो चेक कर सकते हैं, चैनल्स पे अपलोड है कि एंट्रेंस टेस्ट का syllabus आपको कैसे डाउनलोड करना है, या आप हमारे टेलीग्राम पेज से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम का भी और इंस्टाग्राम का भी। इंस्टाग्राम का Link आपको चैनल पेज के नाम से ही मिल जाएगा, DAKIYA INFO. तो पहला स्टेप है आपका एंट्रेंस टेस्ट का syllabus डाउनलोड करना। जब आप एंट्रेंस टेस्ट का syllabus डाउनलोड कर ले, सेकंड स्टेप से आपका Entrance Question Paper करना। सबसे ज़रूरी चीज़ है Entrance Question Paper. अब बहुत बच्चे क्या करते हैं, Entrance Question Paper तब करते हैं जब आपके एग्ज़ाम्स हो जाते हैं, जब आपके एग्ज़ाम सॉरी पास आने वाले होते हैं। यानी मान लीजिए आपका एग्ज़ाम जो है पाँच दिन बाद है, तो अब आप करना शुरू करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत पैटर्न है। सबसे पहला स्टेप ही आपका होना चाहिए P Y Q, previous year question paper. जब तक आपको ये नहीं पता चलेगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस की आपको तैयारी करनी चाहिए, तो आपको कोई फ़ायदा नहीं है एंट्रेंस तैयार करने का। मान लीजिए आप क्वेश्चन पेपर की तैयारी करना, आपने syllabus देख लिया और तैयारी करना शुरू कर दिया और आपने इररेलेवेंट टॉपिक बहुत सारे पढ़ लिए, तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो आपको सबसे ज़रूरी होता है पहले पैटर्न को समझना कि किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, एमसीक्यू क्वेश्चंस आ रहे हैं तो कौन से टॉपिक्स को रिपीट किया जा रहा है, किस टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सबसे ज़्यादा हेल्पफुल करते हैं जामिया के एंट्रेंस को क्रैक करने में, ये आपको ध्यान रखना है।
दूसरी जो सबसे ज़रूरी चीज़, जामिया के Entrance Paper का पैटर्न वो कभी भी चेंज हो जाता है, तो उसको लेकर आपको सबसे ज़रूरी चीज़ syllabus पे आपको स्टिक रहना है। अगर आपके syllabus सारा क्लियर है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब Jamia Millia Islamia के कई कोर्सेस ऐसे हैं जिनकी कट ऑफ जो है नॉर्मली अगर मैं बात करूँ तो 50 टू 60 के रेंज में रहती है, यानी अगर आप 50 प्लस ले आते हैं तो आप कहीं ना कहीं सेफ हैं। कुछ कोर्सेज़ की बात करूँ, मैं सारे कोर्सेज़ की बात नहीं कर रहा, इसलिए मैंने आपको कहा कि पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखने ज़रूरी हैं। अब जब आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लिए, थर्ड स्टेप जो आता है वो आपका आता है कि आपको कट ऑफ चेक करनी है कि कट ऑफ क्या है। आपको कट ऑफ एक टारगेट मिल गया कि इस कोर्स की कट ऑफ इतनी जा रही है, तो आपको पाँच मार्क्स एक्स्ट्रा लेके चलने हैं ताकि आप ईजिली जो है टारगेट को अचीव कर पाएँ। क्योंकि अगर क्वेश्चन पेपर का लेवल देखिए ईजी आया तो कट ऑफ बढ़ जाती है, मुश्किल आया तो कट ऑफ कम भी हो जाती है। तो दोनों साइड रह सकती हैं, कट ऑफ बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है। दोनों पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। और एक और चीज़, जिस भी कोर्स की आपको अगर स्पेशल अलग से वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अगर वो वीडियो चैनल्स पे अपलोड नहीं होगी तो आपको वीडियो बना के जो है अपडेट कर दिया जाएगा। तो तीसरा स्टेप्स आपको क्लियर हो गया होगा, कट ऑफ आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको कट ऑफ नहीं पता है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक पे वीडियो जो है कट ऑफ की भी अपलोड हो जाएगी चैनल्स पे। अब जब ये चीज़ें आपके पास इकट्ठी हो गई, अब आपको शुरू करनी है जामिया के एंट्रेंस के एग्ज़ाम्स की तैयारी। अब कैसे शुरू करनी है एंट्रेंस एग्ज़ाम्स की तैयारी? सबसे पहले स्टेप्स, आपको रेलेवेंट्स बुक खरीदनी है Jamia Millia Islamia के एंट्रेंस एग्ज़ाम्स की। रेलेवेंट बुक, आपको एक्स्ट्रा बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। एक P Y Q previous year question जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बाद जिस जिस सब्जेक्ट्स की आपको तैयारी करनी है उससे रिलेटेड आपके पास मटीरियल होना चाहिए। पहला काम आपका ये है। दूसरा काम जो है, आपको साथ के साथ आपको नोट्स बनाते हुए चलना है, क्योंकि जितना आप पढ़ेंगे उसको आपको नोट्स बनाना ज़रूरी है, क्योंकि उस टॉपिक्स की आपको रिवीजन भी देनी है। अगर मान लीजिए आपने पढ़ लिए, चार बुक्स पढ़ ली और आपने रिवीजन एक भी बुक की नहीं दी, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपको एग्जाम्स में दिक्कत होने वाली है। तो बेटर ऑप्शन से आपको साथ के साथ नोट्स बनाते हुए चलना पड़ेगा, क्योंकि जितना आप नोट्स बनाते हुए चलेंगे उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। जब आप एक टॉपिक को दो बार पढ़ते हैं, तीन बार पढ़ते हैं, चार बार पढ़ते हैं, तो आपको आसानी रहती है पेपर्स में एग्जाम। अब मान लीजिए क्वेश्चन आया, आपको लग रहा है वन भी हो सकता है, सेकंड भी हो सकता है। अब आप यहाँ कंफ्यूज हो गए, अगर आपने रिवीजन ज़्यादा दी होती तो आपको सीधा पता होता है इसका आंसर ये है। अब एंट्रेंस टेस्ट का syllabus आप देखेंगे नॉर्मली तीन से चार पार्ट्स में डिवाइड होता है, जैसे इंग्लिश हो गई आपकी, मैथ्स हो गई, रीजनिंग हो गई, जीके हो गई। तो आप अपने कोई से दो सब्जेक्ट्स तो आपको स्ट्रॉन्ग करके चलना ही पड़ेगा, दो को आप अपना नॉर्मली पढ़िए, जिससे क्या होगा कि इन दो टॉपिक्स अब जिन बच्चों की मैथ्स अच्छी है, इंग्लिश अच्छी है, आप इस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दें। रीजनिंग भी आपका, अगर आपकी मैथ्स अच्छी है तो रीजनिंग ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। और जीके सब के लिए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखिए, बहुत पैटर्न जो है रिपीट होता है। तो General नॉलेज की सीरीज़ चैनल्स पे अपलोड है, अब लेटेस्ट सीरीज़ दोबारा चैनल्स पे अपलोड होगी, तो आप वो करंट वाली सीरीज़ को देख लीजिएगा। जीके का आपका लगभग लगभग पार्ट को जो है चैनल्स पे कवर करा दिया जाएगा, तो ये सीरीज़ भी आपको देखनी ज़रूरी है। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सब आपको चैनल्स पे वीडियो बना के अपडेट किया जाएगा। अब जब आपने ये कर लिया, अब उसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, आपने कंटेंट ले लिया, नोट्स बना लिए, रिवीजन्स कर ली। अब एक डाउट आता है कि रिवीजन कितनी करनी चाहिए। देखिए रिवीजन नॉर्मली तीन से चार तो रिवीजन आपको करनी चाहिए। रिवीजन आप जितनी ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आपको एंट्रेंस क्रैक करने में आसानी होगी। अब रिवीजन से फ़ायदा क्या होता है, देखिए पहला बार जब आप पढ़ेंगे, फर्स्ट टाइम जब आप पढ़ते हैं तो आपको काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन सेकंड टाइम जब आप पढ़ेंगे तब आपको कम टाइम मिलेगा, कम टाइम लगेगा। थर्ड टाइम पढ़ेंगे और टम कम टाइम लगेगा, फोर्थ टाइम पढ़ेंगे और कम टाइम। तो जितना ज़्यादा आप रिवीजन देंगे उतना ज़्यादा आपको अच्छा होगा। अब सबसे ज़रूरी चीज़ एंट्रेंस एग्ज़ाम्स की, जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं आप तब से ही तैयारी शुरू कर दीजिएगा। अब बहुत बच्चे एग्ज़ाम्स की तैयारी क्या होता है, तीन दिन, चार दिन, वन वीक, पंद्रह दिन पहले करते हैं, जो कि बहुत मुश्किल हो जाता है फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम्स को निकालना। कई बच्चों के निकल जाते हैं, कारण क्या होता है, उनका बेस स्ट्रांग होता है, फिर उन्होंने क्वेश्चन पेपर्स कर लिए, फटाफट जल्दी उन्होंने कवर अप कर लिया, जिस वजह से उनके एग्ज़ाम्स निकल जाते हैं। तो अगर आपका बेस वीक भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप शुरू से तैयारी करें, आपका बेस स्ट्रांग हो जाएगा। टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करें, ऐसा नहीं है कि आप कोई भी टॉपिक्स उठाएं, नहीं, हर एक टॉपिक्स को आप एक दिन का टारगेट दें कि आज मुझे एक टॉपिक करना है। जैसे टॉपिक मान लीजिए वो आधे घंटे का ही है, आप उससे रिलेटेड जितनी चीज़ें हो सकती है, जितने क्वेश्चन, जितने प्रैक्टिस क्वेश्चन, सारे के सारे क्वेश्चंस करें, जिससे आपका जो है सब्जेक्ट उस टॉपिक पर आपको जो बहुत अच्छे से आपको नॉलेज इकट्ठी हो जाएगी। तो जितना हो सके आपको डिटेल में उस टॉपिक्स के बारे में जानना है। तो इस तरीके से अगर आप तैयारी करेंगे तो आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। अब उसके बाद आता है कि मतलब जब आपने पेपर दे लिया उसके बाद का क्या चाहिए। सबसे पहले ज़रूरी चीज़ ध्यान रखनी है, अब जामिया के फॉर्म्स को लेकर भी मैं आपको बता दूँ, फॉर्म्स को लेकर भी बहुत बच्चों के डाउट है। Jamia Millia Islamia के जो फॉर्म्स हैं मिड फैब यानी फरवरी के बाद जो है कभी भी आपके फॉर्म्स निकल जाते हैं। फॉर्म भरने के लिए आपको पूरे वन मंथ का टाइम दिया जाता है। बहुत बच्चों को लगता है कि फॉर्म्स मार्च के बाद आएंगे, अप्रैल में आएंगे, नहीं, आपके फॉर्म्स जो है फरवरी के बाद आ जाएंगे। आपका एग्ज़ाम हो ट्वेल्थ का बोर्ड का या ना हो, या फिर ग्रेजुएशन का आपका रिजल्ट आए ना आए एग्ज़ाम, पहले ही आपको फॉर्म्स भर लेना है। बहुत बच्चे फॉर्म्स नहीं भरते, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। फॉर्म कैसे भरना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, कैसे भरना, सब आपको वीडियो बना के अपडेट किया जाएगा। अगर आपने फॉर्म नहीं भरा तो आप एलिजिबल नहीं होंगे एडमिशन्स के लिए। ये ज़रूरी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, तो फॉर्म भरना जो है ज़रूरी है। मिड फैब के बाद फॉर्म्स रिलीज़ हो जाएंगे और जैसे ही फॉर्म्स रिलीज़ होंगे सबसे पहले आपको वीडियो बना के अपडेट किया जाएगा। फॉर्म में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कुछ भी चेंजेस होंगे तो सब आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, आपको अच्छे से तैयारी करनी है। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम आ रही हो, कोई समस्या हो, आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको सारा अपडेट जो है एंड तक के आपको चैनल पे बताया जाएगा। ठीक है, थैंक यू.